25 जन्वरी मद्दाता दिवस है ब्वा cancelled न वट राश्टे के निर्मार में भाग्यदार बनता है बहरत में जितनी भी चुनाब होते हैं उनको निर्पेक्स्ता से संपन कराने की जिम्न दाधे भारत आयोग की होती है भारत निर्वाचन आयो का गठन भारते सविधान के लागों होने से एक दिन पहले 25 जनवरी 1950 को हुआ था क्योंकि 25 जनवरी 1950 को भारत एक गठन देश बनने वाला था भारत में लोक्तांत्रिक परकिर्याव से चुनाव करने के लिए निर्वाचन आयो का गठन जरूरी था इसलिए 25 जनवरी 1950 को भारत निर्वाचन आयो गठन भुआ भारत सरकार ने वर्स 2011 से हर चुना में लोगों की बागयदारी बढ़ाने के लिए निर्वाचन आयोग की स्थापना दिवस 25 जनवरी को ही राष्टे मर्दाता दिवस के रूप में मनाने की सुरुआत की थी और 2011 से ही हर वर्ष 25 जनवरी को राष्टे मर्दाता दिवस मनाया जाता है इस दिन देश में सरकारों और अनेक समाजिक संस्थाव द्वारन लोगों को मदान के पर्टिक ज्यागरुपपा करने के लिए अनेक कारिकनों का आयोजन किया जाता है राष्ट्य मदाता दिवस का हर वर्ष आयोजन सभी भारत के नागरिकों को अपने राष्टे के प्रतिक करते हैं के दिन लोगों को यह भी बताते हैं कि हर व्यक्ति के लिए मद्दान करना जरूरी है भारत देश की 35 परतिसत आवादी यूवाओ की है इसलिए देश के पर्टेक चुना में यूवाओ को जादा से जादा भगेदारी देनी चाहिए और ऐसी सरकार चुननी चाहिए जो की संपारदायकता और जातिवाद से उपर उठकर देश की विकास के बारे में सोटे जिस दिन देश का यूवा जग जाएगा उस दिन देश से जातिवाद उच नीच संपारदायक बेदवाग खतम हो जाएगा और यह सिर्फ और सिर्फ हो सकता है हम सब का मदान करने से राष्टे मदाता दिवस्पा उद्देश से लोगों की मदान में अधितम भाग्यदारी शूनिचित करने के साथ साथ मदाताओं को एक अच्छा साथ सुत्री छवी का पृति नीजी चुनने के लिए मदान के लिए जागरू करना है हमारे लोगतांत को पिसमें इतना मजबूत बनाने के लिए मदाताओं के साथ साथ भारत देश के निर्वाचन आयोग का भी एहम योगदान है हमारे निर्वाचक आयोग की वजय से ही देश में निर्पक्स सुनाव हो पाते हैं आज राष्टे मद्दाता दिवस के दिन देश के परतेक मद्दाता को अपने शाकिर्य भागयदारी के माध्यम से लोकतांत को मजबूत करने का संकल्प लेना चाहिए यह थी एसे लिज की हुआःग्टे के जएग्टे का सब्सक्राइब है